Hello everyone, welcome to IFAS. तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एग्ज़ाम GAT B और BET में क्या एज लिमिट है, और अगर है तो फिर क्या क्या आ, क्या दोनों में सेम एज लिमिट है या अलग है, क्योंकि कुछ बच्चे हैं जिनको अभी भी डाउट है कि शायद GAT B में और BET में सेम ही एज लिमिट है या नहीं है। तो जो भी डाउट्स है वो इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगी। So let's get started. Okay, तो अगर सबसे पहले हम बात करें GAT B, which stands for Graduate Aptitude Test for Biotechnology, अगर उसके बात करें तो वहाँ पे आपको कोई भी एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आपको आपकी कोई भी एज लिमिट नहीं है, आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं इस एग्ज़ाम के लिए। तो आपको मैंने पहले ही बताया था अपनी प्रीवियस वीडियो में कि GAT B, आप अगर GAT B देना चाहते हैं तो आपके पास यूजी की डिग्री होनी चाहिए। तो सिर्फ ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपके पास यूजी डिग्री होनी चाहिए, आप क्वालिफाइड होनी चाहिए यूजी, और उसके बाद अगर आपकी कुछ भी कोई भी एज है आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं। बट वही हम बात करें BET की, बायोटेक्नोलॉजी एलिजिबिलिटी टेस्ट, वहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरीज वाइज मैं आपको बताऊंगी कि क्या एज लिमिट है और क्या रिलैक्सेशन है। सो कैटेगरीज वाइज देखिए हम BET exam के लिए तो जनरल एंड EWS कैटेगरी, इस कैटेगरी में एज लिमिट है अप टू 28 इयर्स, ठीक है। तो अगर आप जनरल या EW कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो मैक्सिमम आपकी 28 इयर्स होनी चाहिए, और तभी आप उसके बाद अगर आप इससे एक्सीड है या आपकी एज लिमिट इससे ज़्यादा है या एज आपकी इससे ज़्यादा है तो आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल नहीं हैं। अब हम बात करते हैं SC ST या डिफरेंटली एबल्ड वुमेन कैंडिडेट्स, अगर आप इसमें से किसी भी कैटेगरी में से बिलोंग करते हैं तो आपको एज रिलैक्सेशन है अप टू 5 इयर्स, मतलब कि आपको 28 इयर्स से ज़्यादा आपको और एक्स्ट्रा 5 साल का आपको रिलैक्सेशन है, और 30, इसका मतलब 33 इयर्स तक आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं। तो आपको मैंने बता दिया कि जो BET है आप वहाँ पे दो कैटेगरीज है, आप जिस भी कैटेगरी में हैं बिलोंग करते हैं, जिस भी कैटेगरी से, उस कैटेगरी के हिसाब से और उस एज के हिसाब से आप ये एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं। ओके, और वहीं पे GAT B में कोई भी एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो आ, मैंने अपने हिसाब से सारी चीज़ें आई होप क्लियर कर दी हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख करके बता सकते हैं। एंड लास्टली आप ये चीज़ देख सकते हैं कि आपको कोई भी एग्ज़ाम के लिए, चाहे GAT B है या IIT है, कि IIT JAM है, किसी भी एग्ज़ाम के लिए अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आपके पास IFS ऑनलाइन वेबसाइट है, जहां पे आप सारी details regarding exam dates, exam pattern, paper analysis, PYQs आप देख सकते हैं। ये हमारे पास सारी डिटेल्स है, आपको सारे इन्फॉर्मेशन IFS ऑनलाइन वेबसाइट पर मिल जाएगी। तो आप सारी वहाँ पे जा करके आप सारी चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं और सारी अपडेट्स आपको वहाँ पे मिल जाएगी। So that's all, thank you so much.